आज हम बनाएँगे Maggi स्टफ़ पकौड़े। तो ये मैंने आलू को धोकर छील लिया था। अब हम इसे इस तरीके से बारीक बारीक कतली की तरह काट लेंगे। इसी तरीके से हम सभी आलू को काट लेंगे और फिर हम इसके अंदर नमक डालकर रख देंगे ताकि जब हम आलू को रोल करें तो वो क्रैक ना हो। इसे हम लगभग पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे। यहाँ हम बेसन का एक रनी सा बैटर तैयार कर लेंगे। बेसन लिया है, इसमें डाला है मैंने नमक, हल्दी पाउडर कलर के लिए, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला और चाट मसाला। इस सबको हम मिक्स कर लेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक थिक सा बैटर तैयार कर लेंगे। बैटर बहुत ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए और ना ही गाढ़ा होना चाहिए। तो बस ये हमारा बैटर तैयार हो गया है। देखिए इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी रखनी है। इसे भी हम 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद जो हमने आलू को कट किया था, उसमें ये मैंने बॉयल Maggi डाली है और इस तरीके से इसे फोल्ड करेंगे और टूथपिक की मदद से इसे होल्ड करेंगे। ऐसे ही हम एक एक करके सभी आलू को इस तरीके से Maggi की स्टफिंग कर कर ये हम रोल बनाकर तैयार कर लेंगे। आप देख सकते हैं बहुत आसानी से फोल्ड हो रहा है क्योंकि हमने इसमें नमक लगा कर रख दिया था। इसका एक्स्ट्रा स्टार्च जो है वो निकल गया है। आप देख सकते हैं ये मैंने सभी रोल्स तैयार करके रख लिए हैं। अब हम इन्हें बेसन में डिप करेंगे और मीडियम हॉट ऑयल में फ्राई होने के लिए डाल देंगे। एक एक करके हम सभी रोल्स इसी तरीके से फ्राई होने के लिए डाल देंगे। हमें ऑयल इसके ऊपर डालना है और इस तरीके से इसे फ्राई करना है। आप देख सकते हैं क्योंकि इसमें टूथपिक लगी हुई है तो हमें इस तरीके से इसे फ्राई करना है, नहीं तो ये कच्चे रह जाएँगे। दोनों साइड से पलट पलट कर हम इसे फ्राई कर लेंगे। हम इसे इस तरीके से ऑयल डालेंगे ताकि ये अच्छे से फ्राई हो जाए और दोनों साइड से हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हैं ये जो है ऑलमोस्ट फ्राई हो चुके हैं। जो जो अच्छे से फ्राई होता रहेगा और उसका कलर चेंज होता रहेगा उसे निकालेंगे और फिर हम इसे गर्मा गर्म चटनी के और केचप के साथ सर्व करेंगे। आप देख सकते हैं ये देखने में कितना ज़बरदस्त लग रहा है। तो बस आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।